भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत।
कलवरी के पहाड़ पर चढ़ा था मुकुट कांटों का सिर पर। मेरी वेदना सब दूर करके मुझे नया जीवन प्रदान कर दिया। मेरी वेदना सब दूर करके मुझे नया जीवन प्रदान कर दिया।
आज का संदेश ब्रदर क्रिस्टोफर स्वामी मुंबई से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
आए हम थोड़ा समय के लिए परमेश्वर के वचन की ओर जाएँगे। हम पढ़ेंगे नहेम्याह उसका तीन का छः। फिर पुराने फाटक की मरम्मत पाशिया के पुत्र यहोयादा बासोयादा के पुत्र मसुलाम ने की। उन्होंने उसकी कड़ियाँ लगाई और उसके पले ताले और बेड़े लगाए। और दूसरा वचन पढ़ेंगे रोमियो, रोमियो उसका छः का चार हम लोग पढ़ेंगे। अन उस मृत्यु का बपतिस्मा पाने से हम उसके साथ गाड़े गए, ताकि जैसा मसीह पिता की महिमा के द्वारा मरे में से जिलाए गए, वैसे हम नया जीवन की चाल चले। वचन पढ़ा था, परमेश्वर पिता हमको आशीष करे, हमारे हृदय को प्रभु की महिमा हो। और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो ओल्ड गेट, पुराना गेट के बारे में लिखा है, और उसके बाद जो पुराना आदत, जो पुराना मेमोरी, जो पुराना व्यक्ति, जैसा हमने पढ़ा कि रोमियो छः का एक पुराना व्यक्ति, और वहाँ पर हम देखते हैं कि जो उसके साथ गाड़े गए हमको एक नया जीवन का चाल चलने चाहिए, एक परिवर्तन जीवन। थोड़ा समय के लिए हम परमेश्वर का दास पौलुस के बारे में देखेंगे। पहला उसका नाम शाऊल था, और प-, प-, शाऊल का कैसा पौलुस हो गया, कैसा सिर्फ उसका नाम ने उसका जीवन बदली हो गया। जैसा है पहले तो काम नौ का उसका दस से और आप ट्वेंटी नाइन में पढ़ेंगे उसका एक नया जीवन के बारे में लिखा है। जब हम देखते हैं कि पौलुस कौन था, कलीसिया को सताता था, पौलुस कली परमेश्वर का लोग से नफरत करता था। जब स्टीफनुस शहीद हो गया, पौलुस भी उस शहीद में शामिल था। और यहाँ पर हम देखते हैं कि पौलुस वो परमेश्वर का लोग से एक नफरत करने वाला था पहले का जीवन, यह पहला। और उसके बाद जब पौलुस उद्धार पाया, जब यीशु मसीह को, यीशु मसीह पौलुस से बात किया और बोला सूर्य से बढ़कर रोशनी देखा, और हम देखते हैं कि जब उस रोशनी आया उसका जीवन सब परिवर्तनों से, घमंड सब चले गया। ये पहला भोजन जो उद्धार के बाद प्रभु के दास के साथ पौलुस खाया। और यहाँ पर पहला पॉइंट है कि एक संगति, जब एक नया परिवर्तन होता है तो उनका संगति कलीसिया के साथ और प्रभु का लोगों के साथ होनी चाहिए। और वहाँ पर हम देखते हैं कि पहला भोजन अपर रूम में न्यू फेलोशिप, एक नया मिल, नया मिल खाता है। वो वहाँ पर हम देखते हैं कि वो क्या रोटी से प्याले से भाग लेता है। भोजन हमें किसका चित्र दिखाई देता है? प्रभु यीशु मसीह का चित्र। प्रभु यीशु मसीह का चित्र हमको दिखाई देता है। और वहाँ पर हम देखते हैं कि पौलुस खाता है और उस भोजन के द्वारा हमें शक्ति मिलती है। और हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह बोला है, इस रोटी से खाते, कटोरे से पीते, जब तक नहीं आऊँगा मेरा मृत्यु का प्रचार करना। मगर यहाँ पर हम देखते हैं कि उसके बाद उसका एक नया मित्र, पुराने मित्र को सब छोड़ दिया, पुराने संगति सब छोड़ दिया। बाइबल में लिखे जो प्रभु में एक नया सृष्टि है, पुराने बातें बीत गई। और वहाँ पर हम देखते हैं कि अपना पुराना मित्र बदल दिया गया, ऐसा मित्र जो प्रभु के साथ रहा, पौलुस उसके उनके साथ संगति किया। जब आप वही अध्याय को रोमियो नौ का दस से आप ट्वेंटी नाइन तक पढ़ेंगे तो पौलुस देखो किधर पाया गया। पौलुस किसके साथ रहा? चेलों के साथ रहा। पौलुस जो पहला अपने जो ऐसा मित्र था जो कलीसिया के लोगों को सताता था, उनके साथ जाता था। मगर अभी हम देखते हैं कि पौलुस का जो मित्र है वो कौन है? वो प्रभु का शिष्य है, प्रभु का लोग। दानियल के भी बारे में देख सकते हैं कि दानियल के तीन मित्र थे, उसके साथ रहे। आज प्रियजन हम देखते हैं कि आज हमारा मित्र कौन है। हमको एक सवाल है, ये परमेश्वर का वचन हमको एक सवाल पूछता है, आज हमारा मित्र कौन है? ये बातों को हम जांचने चाहिए, ये बातों को हम परखने चाहिए। जैसा पौलुस के साथ रहा, चेलों के साथ रहा। पौलुस किसके साथ रहा? चेलों के साथ रहा। पौलुस तुरंत उसका जीवन परिवर्तन हो गया, एक नया जीवन का शुरुआत हो गया। इसको बोलता है एक परिवर्तन जीवन। और यहाँ पर भजन संहिता एक में एक में लिखा है कि क्या है धन्य पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं बैठता, ना पापियों के मार्ग में टट्टा। तीन बातों को वहाँ पर बताया गया। एक धन्य व्यक्ति, एक आशीष व्यक्ति, परमेश्वर के द्वारा एक परिवर्तन व्यक्ति, ये तीन बातों से क्या करता है? वो अलग रहता है। वो टट्टा नहीं करेगा, वो दुष्टों के मार्ग पे नहीं जाएगा, न पापियों के मार्ग में खड़ा होता है। और भजन संहिता एक सौ बाईस में हम देखते हैं कि दाऊद का मित्र बोला कि चलो हम परमेश्वर के भवन में जाए, तो दाऊद बहुत आनंदित हो गया।
हम किस में आनंद होता है? क्या हमारा मित्र बोलेगा हम चलो है ना इस बातों को करें, मगर दाऊद का मित्र बोला कि परमेश्वर के भवन में जाएगा तो मैं बहुत आनंदित हो गया, क्योंकि दाऊद सोचा कि मेरा मित्र है जो परमेश्वर को प्रेम करने वाला, मेरा मित्र है जो प्रभु के साथ संगति रखने वाला, मुझे ऐसा मित्र मिला है जो परमेश्वर के भवन को लेके जाने वाला। तो हमारा मित्र कौन है? क्या हमारा मित्र वो है कि जो हमको बुरे मार्गों पे लेके जा सके? दानियल का तीन मित्र था, सदरक, मेशक, अबेदनगो। और तीन मित्र बोला कि हम रॉयल का जो खाना, राजा का एकदम अच्छा खाना वो हम खाएगा नहीं, हम दाख मधु नहीं पिएगा, हम अलग रहेगा। और उसके बाद कुछ दिनों के बाद आप हमारा चेहरा को देखो, वहाँ पर हम देखते कि दानियल का जो तीन मित्र था, और वहाँ पर हम देखते कि वो मित्र का जो दानियल का मित्र का चेहरा क्या हो गया, चमकने लग गया। और दानियल के बारे में नहीं, सिर्फ याकूब का उसका चार का चार देखते हैं, दुनिया का मित्र में रहेंगे तो हम नाश हो जाएँगे। ये मैं खुद नहीं बोलता हूँ, ये परमेश्वर का वचन, ये पवित्र आत्मा जो पर-, प्रभु यीशु मसीह का भाई याकूब इस बातों को लिखता है। और याकूब बोलता है मैं कौन है, परमेश्वर का प्रभु यीशु मसीह का दास है। देखो एक वचन मैं पढ़ता हूँ यहाँ पर, जब आप ये वचन को आप देखेंगे पढ़ेंगे तो हमको इस बातों को याद हो जाएगा कि ये वचन हमको क्या दर्शाता है। हम लोग पढ़े याकूब का चार का चार में लिखा है कि हे व्यभिचारियों, क्या तुम नहीं जानते कि संसार से मित्रता करना परमेश्वर से बैर है? हाँ, जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वो अपने आप को परमेश्वर का बैरी बनाता है। देखो, और यहाँ पर लिखा है ना, हे व्यभिचारियों, मतलब यहाँ पर भी अलग परमेश्वर का वचन बताया तुम लोग अलग रहने का, सेपरेशन नहीं है, अलगावपन नहीं है। और यहाँ पर ये लिखा है कि संसार से मित्र करना कौन है, परमेश्वर का तुम बैरी है। ये पवित्र आत्मा इस बातों को हमको याद दिलाता है। जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है वो अपने आप को परमेश्वर का दुश्मन होता था। तो आज जो भी ये इस प्रभात वचन में प्रभात समय हम ये परमेश्वर के वचन को हम सुन रहे, तो यहाँ पर हम बातों को याद रखें कि परमेश्वर का ये वचन है और जो संसार का मित्र होएगा वो परमेश्वर का शत्रु है। और उनके लिए लिखा है कि हे व्यभिचारी हो, क्यों? क्योंकि तुम्हारा जीवन में कोई परिवर्तन नहीं हो गया, तुम्हारा जीवन में कोई नया जीवन नहीं है। मैंने आपको ब-, पहला भी बोला कि कलीसिया में हमारा मेंबर होएगा, तो हम बपतिस्मा लिया, मगर हमारा जीवन में कोई अलगावपन नहीं है, हमारा जीवन वही जीवन है, तो उसमें कोई परिवर्तन नहीं है। पौलुस को देखो, पौलुस का जीवन को देखो, और पौलुस बोलता है मेरे जैसा चाल चलो। जब पौलुस बोलता है, क्यों बोलता है? क्योंकि पौलुस का जीवन जो एकदम परिवर्तन हो गया। पौलुस सब बातों को छोड़ दिया, एक नया सृष्टि बना, प्रभु में पुराने बात छप छोड़ दिया, पुराने मित्रों को छोड़ दिया।
यहाँ पर याद रखो कि यहाँ पर परमेश्वर का वचन हमको ये बातों को याद दिलाता है कि जब हम ऐसा मित्रों को लेके जाएंगे तो हम नाश में जाएंगे, मगर एक प्रभु का मित्र रहेगा वो हमको सही मार्गों पे लेके जाएगा, हमारे दुख सुख में हमारे लिए प्रार्थना करेगा। जब हम कुछ गलती करते हैं हमको सही मार्ग बताएगा, मगर ये दुनिया का मित्र हमको नाश में प्रभु से बहुत दूर लेके जाएगा। तो प्रियजनों, इस बातों को हम याद रखें। ये परमेश्वर का वचन है। पवित्र आत्मा आपसे मुझसे इस बातों को यहाँ पर बताता है कि जो भी ऐसा होएगा वो परमेश्वर से दूर हो जाएगा, परमेश्वर से दूर होएंगे, आप नाश में जाएंगे। तो यहाँ पर पौलुस का जीवन को कैसा परिवर्तन हो गया, पौलुस के घमंड को चले गया, पौलुस अपने आप को छोटा बनाया। पौलुस के बाद हम देखते कि वो, और उसके बाद उसने प्रभु का लोगों के साथ रहा। पहले वो किधर आप आता था, अभी वो सभा स्थान में पढ़ता है, अभी किधर होता है, अभी परमेश्वर का वचन को वो बताता है। इसको बोलता है एक नया जीवन, इसको बोलता है एक परिवर्तन जीवन। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कैसा भी जीवन नहीं जी सकता है, कैसा भी रह नहीं सकता है। प्रभु ने हम सबको उसका वचन के अनुसार एक नियम दिया है। परमेश्वर का लोग कैसा रहना चाहिए, कैसा इस संसार में जीवन को जीना चाहिए, एक परिवर्तन जीवन को आज हमने परमेश्वर के वचन से सुना। तो इस बातों को हम याद रखें कि हमारा जीवन एक परिवर्तन होते हुए, प्रभु एक नया सृष्टि बनते हुए, और वहाँ पर हम देखते कि पुराना गेट को जो मरम्मत किया और उसके बाद लिखा कि हम उसके साथ गाड़े गए, एक नया जीवन की चाल चले। और वहाँ पर हम देखते कि पौलुस के बारे में हमने देखा कि पौलुस का जीवन कैसा परिवर्तन हो गया। प्रियजनों, आज भी हम इस संसार में रहते हैं, हमारा जीवन एक परिवर्तन जीवन होना चाहिए, हमारा जीवन सेपरेशन होना चाहिए, हमारा जीवन में अलगावपन होना चाहिए। और यहाँ पर लिखा कि जो अगर मित्रों को नहीं छोड़ेंगे, वहाँ पर लिखा उनके लिए लिखा कि हे व्यभिचारियों, ये मैंने बताया है, पवित्र आत्मा इस बातों को लिखता है। और ये नहीं बल्कि ये ऐसा क्यों लिखता है, क्योंकि तुमको नाश में लेके जाएगा। हमको उनको सुसमाचार बताने का है, हमको उनको प्रभु के पास लेके आने का है, हमको उनको सही मार्गों पे लेके जाने का है, क्योंकि वो आपका कर्तव्य है। मैं पिछले बार भी आपको इस बातों को बताया कि आप सुसमाचार नहीं बताएंगे आपके दोस्त को तो परमेश्वर आपसे पूछेगा, प्रभु को आपको हिसाब देने पड़ेगा। तो इस बातों को याद रखें, हम एक नया जीवन की चाल चले, हम प्रभु में आगे बढ़े, हमारा जीवन एक दीपक कहना है, हम प्रभु के लिए जलते हुए इस संसार में यीशु मसीह के लिए एक दीपक कहना है जीवन जिए। प्रभु करे इन वचन के द्वारा हमारे हृदय को आशीष करे। प्रभु के बड़े धन्य नाम की महिमा हो। आमीन।